प्यारे बच्चों, आज के इस क्रियात्मक कार्य में हम इ की मात्रा के शब्दों पर गोला बनाएँगे। तो बच्चों, इसके लिए हमें सबसे पहले ध्यान रखना होगा कि इ की मात्रा कैसी होती है। तो आप सभी बच्चों को हम बता चुके हैं कि इ की मात्रा हमेशा बाईं तरफ़ से लगती है। किसी भी अक्षर के बाईं तरफ़ से अगर मात्रा लगी है तो इसका मतलब है कि वो किसकी मात्रा है? इ की मात्रा है। तो बच्चों, अब हम पहले क्या करेंगे? सबसे पहले हम इन शब्दों को पढ़ेंगे, तब हम देखेंगे कि किस शब्द में इ की मात्रा का प्रयोग हुआ है। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले कौन सा शब्द लिखा है? राम। इसके बाद दिन। तो दिन में हम गोला बनाएँगे क्योंकि इसमें इ की मात्रा का प्रयोग है। अब यहाँ पर पुल लिखा है, हिरन, इसमें इ की मात्रा का प्रयोग है तो हम इस पर भी गोला बनाएँगे। यहाँ पर प में ई की मात्रा का प्रयोग है, ई की मात्रा का प्रयोग नहीं है ना, तो हम इस पर गोला नहीं बनाएँगे। अब यहाँ लिखा है गाजर, सूरज, पपीता, सितार। अब देखिए यहाँ पर स में ई की मात्रा का प्रयोग है तो इस शब्द पर भी हम गोला बनाएँगे। घड़ी, तिनका। अब त में देखिए ई की मात्रा का प्रयोग है ना, त में ये बाईं तरफ़ से मात्रा लगी है, इसका मतलब ये ई की मात्रा है, तो तिनका में भी हम गोला बनाएँगे। गमला, चूरन, साबुन और ये आखिरी शब्द है किताब। तो क में भी ई की मात्रा का प्रयोग है तो हम इस पर भी गोला बनाएँगे। तो बच्चों, इस तरह से हमें ई की मात्रा के शब्दों पर गोला बनाना है। तो देखिए बच्चों, इस तरह से आपने क्या किया, ई की मात्रा वाले शब्दों पर गोला बनाया। तो सभी बच्चे आज इस कार्य को अपनी अभ्यास पुस्तिका में साफ-साफ करेंगे और ये ध्यान रखेंगे कि सिर्फ ई की मात्रा वाले शब्दों पर ही गोला बनाना है। तो बच्चों, ये ई की मात्रा के कितने शब्द बने हैं? दिन, हिरन, सितार, तिनका और किताब। तो कितने शब्द हुए? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो सभी बच्चे इन शब्दों को याद भी करेंगे।